हेलो दोस्तों, वेलकम टू एलेक्ट्रोनिक स्टडी, स्वागत है आप सभी का जैसा कि आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से ग्यात होगा कि जो बैच है 2018 है डियलेट का, उसका सेकेंड समेस्टर का जो परिडाम है वो फिलहाल जारी कर दिया गया है पास, फेल, प्रसिश्यों की संख्या जो है वो भी बता दी गई है कि इतने अभिरती उतेर्ड हुए है अनुतेर्ड हुए है अभी फिलहाल जो वेबसाइट है उस पर अप्लोडिंग का काम पूरी तरीके से आप कहा सकते हो कि अभी चल रहा है इन्होंने अभी डेटा ओवराल डिकलेयर किया है कि इतने इतने जो है फेल और पास है तो अभी मैं आपको बता दूँगा वीडियो में लास्ट तक बने रहीएगा कि कैसे क्या कुछ आप थोड़ा सा वेट करके रिजल्ट को कैसे देख सकते है यहां पे आप लोगों को म बड़ी बात है ऐसे में काफी ज्यादा बच्चे जो है वो फेल हुई है दो हजार अठारह बैच सेकंड समेस्टर में लगबग 36% के आसपास लिखा है कि परिक्षा में स्वामिल हुए प्रसिक्षों में एक तिहाई को अनुतिरड घोसित किया गया है इससे हलकम्प मचा ह इसके पहले की प्रसिक्षण परिक्षाओं ने भी प्रसिक्षवेल होते रहे हैं लेकिन इस पार संख्या काफी अधिक है बाकी डिटेल में आप यहाँ पर देख पा रहोंगे कि कितने पंजिक्रे तो थे इसमें अगस्त में परिक्षा हुई थी और कितने यहाँ पर 54,744 यहाँ पर अनुतीर्ड हुए हैं लगभग 1,500,000,000 में जी हाँ उसमें 1,500,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, info.in यह है इनके लिए website ठीक है जो 2017 बैच से हैं second semester का जिनका रहा गया था मलब जिन्होंने paper दिया था वो यहां से जा करके अपने result को देख सकते हैं बाकी अगर बात की जाए btc exam.in 2018 के लिए तो जो लिंक दी गई है वो लिंक आपकी काम करेगी बिल्कुल ठीक है बस थोड़ा सा वेट करिएगा अभी उसमें यही है कि आपका try after some time लेक्ट के आ रहा है जब आप बात करते हों यहाँ पर DLA 2017 वाला जो batch है और यह 18 वाला batch ठीक है इसमें दोनों data आप यहां से देख पा रहे होगे तो result के लिए थोड़ा wait कर लीजिएगा आप लोग जाहें तो अगर मुझे कुछ पता चलता है तो ऐसे भी मैं आप लोगों को inform इसके regarding कर दूँगा कि अभी जो result है वो फिलहाल दिखने लगा है तो संयम रखेगा result आपका दिखेगा जल्दी ही website पर जो मैंने बताई है वीडियो को शेयर कर दिजेगा अपने दोस्तों साहपाठियों के साथ में भी और एक चीज मैं बता दूँ आगे से यहां पर अगर चौते समेस्टर वाले हैं कोई भी वीडियो गर देख रहे हैं तो प्लीज बढ़ाई पर ध्यान दिजे यहां पर जो डेटा है कुछ आजीब सा जो है अनुतिर्ड विद्यार्थियों का निकल करके आ रहा है साउधान रहने की जरूरत है जल्दी ही मिलते हैं थैंक्स वरोची